श्रीभगवान् उवाच। ऊर्ध्वमूलम् अधः शाखम् अश्वत्थं प्राहुरव्ययम्। छन्दांसि यस्य पर्णानि यस्तं वेद स वेदवित्।
इस श्लोक में हमें कुछ संधि देखने मिलते हैं, जिसे हमें ध्यान में रखना चाहिए ताकि हमारी proper clean and clear chanting हो। जैसे कि ऊर्ध्वमूलम अधश, यहाँ पे जो ल के बाद वाला म है उसे हमें विभाजित करके फिर बोलना है, इसलिए ऊर्ध्वमूलम फिर अधश। सिमिलरली शाखम फिर अश्वत्थम, ये जो म है इसे हमने स्वर रहित म, let's say half म, जिसे हम हलंत से दर्शाते हैं, एंड स्वर अ ऐसे विभाजित किया है, अर्थात म is equals to half म प्लस अ।